यह पंक्ति जिनके जीवन में उतर गई है और जो इनको फॉलो करने लगे, मान विश्वास मानो वो कामयाबी के रास्ते पर निकल पड़े हैं और वहां से वो खाली हाथ नहीं लौटेंगे। कहने का मतलब है वो अब मुझे सुबह उठने के लिए अलार्म की जरूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ती। हर सवेरा मेरा जो है वो पैशन ही मुझे जगा देता है। कहने का मतलब है हर इंसान के लाइफ में एक लक्ष्य होना चाहिए और उस लक्ष्य को पाने के लिए पागलपन, पैशन दिखाना बहुत जरूरी है कि आप ही उसके हकदार हैं और आप ही को वो चीज चाहिए। ये प्रूफ करना पड़ेगा आपको, वरना अभी भी ऐसे बहुत सारे लोग हैं, सुबह में ठंड लग रही है, सोने का मन नहीं कर रहा है, नींद लग रहा है, नहीं उठेंगे, दस बार लोग चिल्लाएंगे फिर भी नहीं उठेंगे। पता नहीं लाइफ में कुछ मकसद है भी कि नहीं, सोचना पड़ेगा, क्योंकि कुछ भी चीज आराम से आसानी से मिलने वाला नहीं है, यहां पर लड़कर छीनना पड़ेगा और वो चीज है अपने मेहनत के बलबूते पर, अपने पैशन के बलबूते पर। क्लास को स्टार्ट करूंगा, बोलूंगा success key98 चैनल पर जो भी फर्स्ट टाइम आ रहा है ना, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा दीजिएगा ताकि हर एक क्लास का अपडेट मिलता रहे। और किसी भी एग्जाम का, एसएससी हो, बैंक हो, रेलवे हो, किसी भी एग्जाम का जो प्रैक्टिस सेट है, ऑनलाइन सेट है, स्पीड टेस्ट है, वो हमारे एप्लीकेशन के ऊपर आप जाकर दे सकते हैं। हर एग्जाम का जो है वो 20-25 सेट आपको मिल जाएगा। और अगर तीन सौ उनचास वाला पैकेज बाई करते हैं तो एक साल के वैलिडिटी के साथ, यानी एक साल के वैलिडिटी के साथ आपको हर एग्जाम का पैकेज दिया जाएगा। और आने वाले एक साल तक जो जो एग्जाम आएगा उसका सबका आपको स्पीड टेस्ट दिया जाएगा। या फिर एप्लीकेशन पर भी आप दे सकते हैं जो गूगल के प्ले स्टोर पर आपको मिल जाएगा, या फिर success key98 dot net पर भी दे सकते हैं। और आज कवर करने वाले हैं 19 और 20 जनवरी के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। उसके पहले अपने क्लास का टाइमिंग देख लेना, जैसे मैंने आप सभी को कल रात को बताया था वीडियो अपलोड कर कर कि मैथ में आज आपका समय, दूरी, चाल पूरा टॉपिक क्लियर करने वाला हूं तीन दिन के अंदर। और Reasoning में सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक सिलोगिज्म, ठीक है। सो देखते हैं आज का पहला प्रश्न हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है। और आज का जो पहला क्वेश्चन है वह यह है, निम्नलिखित में से किसने पेट्रोलियम रोड टैंकरों के लिए एक पेपरलेस लाइसेंस प्रक्रिया जो है वो शुरू कर दी है? यानी आपने देखा होगा जितने भी लाइसेंस है वो आपको कागज पर ही मिलेगा, लेकिन अब बिना कागज का डिजिटली बोल सकते हो, अब लाइसेंस जो है वो देने वाला है किसको? तो पेट्रोलियम रोड टैंकरों को। और ये देने कौन जा रहा है? तो DPIIT, option number D. इसका फुल फॉर्म भी आप देख लेना, department for promotion of industry and internal trade, ठीक है ना। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस रे, आ, किस रेलवे स्टेशन की सुविधा ने एकीकृत प्रबंध प्रणाली प्रमाण प्राप्त किया है? आपको बताना है। इंटीग्रेटेड मैनेजमेंट सिस्टम सर्टिफिकेट पाने वाला कौन सा रेलवे स्टेशन है? और वो है आपका मैंगलुरु, ऑप्शन नंबर आपका सी, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, विश्व में दूसरा सबसे बड़ा मुस्लिम संगठन जिसका नाम क्या है? बिस्वा इजेताम, यह किस देश में आयोजित किया जाएगा? ये आपको बताना है। और ये किया जाएगा आपका बांग्लादेश में, ठीक है, ऑप्शन नंबर आपका बी। सबसे बड़ा कौन सा है? तो सबसे बड़ा सबको पता है हज, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे, और हाँ, बांग्लादेश का राजधानी क्या है? तो सभी को पता है वहां का राजधानी ढाका है। और वहां पर जो करेंसी मुद्रा इस्तेमाल करते हैं वो है टाका। और वहां के प्रधानमंत्री यानी प्राइम मिनिस्टर का नाम है आपका शेख हसीना। अगला प्रश्न हमारे सामने है, 15 मिलियन अमेरिकी डॉलर में कौन सा देश भारत से 500 बस खरीदेगा? ये आपको बताना है। 15 मिलियन डॉलर रुपए में इंडिया से 500 बस खरीदने वाला देश है आपका श्रीलंका, ऑप्शन नंबर डी। और श्रीलंका का मुद्रा है श्रीलंकन रुपी और वहां का राजधानी है श्री जयवर्धनेपुरे कोटे। और वहां के पीएम और प्रेसिडेंट दोनों के दोनों हाल फिलहाल में नए चुने गए हैं आपके 19 में। पीएम का नाम है आपका महिंदा राजापक्षा और वहां के जो राष्ट्रपति है वो कौन है? गोटाबाया राजापक्षा, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, शहीद अशफाकुल्ला खान चिड़ियाघर किस राज्य में खोला जाएगा? ये आपको बताना है। और ये खोला जाएगा आपका उत्तर प्रदेश में। और जो पूरा खर्च आने वाला है इसमें वो आने वाला है 234 यानी 234 करोड़ रुपए का जो है वो पूरा खर्च आने वाला है। तो याद रखिएगा, शहीद अशफाकुल्ला खान का चिड़ियाघर, इनके नाम से एक चिड़ियाघर खोला जा रहा है और वो खोला जाएगा आपका उत्तर प्रदेश में। और उत्तर प्रदेश के सीएम कौन है? सभी को पता है, योगी आदित्यनाथ, राजधानी लखनऊ और वहां के राज्यपाल आनंदीबेन पटेल। अगला प्रश्न हमारे सामने, यस बैंक के स्वतंत्र निदेशक के पद से किसने इस्तीफा दे दिया है? Who has been resigned from the post of independent director of Yes Bank, ये आपको बताना है। और उनका नाम है उत्तम प्रकाश अग्रवाल, ऑप्शन नंबर आपका डी। और आज का आपका पहला प्रश्न यहीं से निकल कर आ रहा है। आप सभी को कमेंट कर कर ये बताना है, यस बैंक के यस बैंक के सीईओ कौन है, ठीक है, और यस बैंक का मुख्यालय यानी हेड क्वार्टर कहां पर है, और यस बैंक का टैग लाइन कहां पर है, ये आपको बताना है। यह तीन चीज कमेंट कर कर बताना है यस बैंक के बारे में। यह आपका आज का पहला प्रश्न है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, तेईसवां राष्ट्रीय युवा महोत्सव 2020 कहां पर आयोजित किया गया था? यानी twenty third national youth festival जो है यह कहां पर आयोजित किया गया था? तो यह किया गया था आपका उत्तर प्रदेश में, ऑप्शन नंबर बी। और इस बार का तेईसवां नेशनल यूथ फेस्टिवल का जो विषय था वो क्या था? तो विषय था आपका फिट यूथ फिट इंडिया। इस बार का थीम है, ये भूलना मत। और 12 जनवरी को हम लोग मनाते हैं नेशनल यूथ डे, ये भी आप सभी को पता होना चाहिए। 12 जनवरी को मनाया जाता है राष्ट्रीय युवा दिवस, ठीक है ना। और इस बार का विषय क्या था? Fit fit youth fit India, ठीक है। फिट यूथ फिट इंडिया जो है वो इस बार का विषय था और इसका जो महोत्सव है वो आपका उत्तर प्रदेश में मनाया गया था। अगला प्रश्न हमारे सामने है, world games athletes of the year के लिए किसे नामित किया गया है, किसे नॉमिनेटेड किया गया है world game athletes of the year के लिए? और इंडियन टीम महिला टीम की हॉकी की कैप्टन जिनका नाम है रानी रामपाल, उन्हीं को जो है वो नॉमिनेटेड यानी नामित किया गया है किस चीज के लिए? तो world games athletes of the year के लिए, ठीक है। ये इंडियन महिला हॉकी टीम की कैप्टन भी है जिनका नाम है रानी रामपाल। अगला प्रश्न हमारे सामने है, नेशनल बुक ट्रस्ट के निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, उनका नाम बताना है। Who has been appointed as the director of the National Book Trust, और उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है आपका युवराज मलिक, ऑप्शन नंबर आपका डी, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है और ये क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। ताइवान के राष्ट्रपति के रूप में दूसरा कार्यालय किसने जीता है, ये आपको बताना है इस क्वेश्चन में। और उनका नाम है तसाई इंगवेन, ऑप्शन नंबर आपका सी। और आज का आपका दूसरा प्रश्न ये है, ताइवान का मुद्रा यानी करेंसी और ताइवान का जो कैपिटल यानी राजधानी, ये दो चीज आपको कमेंट कर बताना है, वहां का मुद्रा और वहां का राजधानी यानी करेंसी और कैपिटल ताइवान का। अगला प्रश्न हमारे सामने, किस international union of pure and applied chemistry के ब्यूरो सदस्य के रूप में चुना गया है, उनका नाम बताना है। और उनका नाम है doctor Bipul Bihari Saha, option number आपका सी। अगला प्रश्न हमारे सामने है, विंग्स इंडिया 2020 यानी नागरिक उड्डयन पर एक अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन कहां पर आयोजित किया जाएगा? ये और ये किया जाना है आपका 15 मार्च से हैदराबाद में, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका सी। विंग्स इंडिया 2020 नागरिक उड्डयन पर एक अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन 15 मार्च से हैदराबाद में किया जाएगा। अगला प्रश्न हमारे सामने है, विश्व भविष्य ऊर्जा शिखर सम्मेलन में आयोजित कहां पर किया गया था, ये आपको बताना है। और ये मीटिंग कहां पर हुआ था, ये आयोजन, तो ये आयोजन हुआ था आपका यूनाइटेड अरब इमारात के राजधानी अबू धाबी में, ठीक है। और आपको बता चुका हूं यूएई के जो है यह राजधानी है जहां पर विश्व भविष्य ऊर्जा शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया था। तो यूएई का करेंसी क्या है, तो वहां पर मुद्रा इस्तेमाल किया जाता है आपका दिरहम, और वहां का कैपिटल सभी को बता चुका हूं अभी तक अबू धाबी। और वहां के राष्ट्रपति कौन है, तो वहां के राष्ट्रपति है खलीफा बिन जयाद अल नहयान, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, भारत का यह लक्ष्य है कि एक कि किस वर्ष तक भारत को समुद्री अर्थव्यवस्था में 250 बिलियन डॉलर तक बनाना है। आपको बताना है समुद्री अर्थव्यवस्था में भारत को 250 बिलियन डॉलर तक बनाने का लक्ष्य है, और वो कौन से वर्ष तक, तो वह वर्ष है आपका 2024 तक, ठीक है। याद रखिए क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है ये वाला। तो ये थे आपकी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर 19 और 20 जनवरी का, और इसका पूरा का पूरा PDF आप success key98 dot in से जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा, या टेलीग्राम पर लिंक जो है वो शेयर कर दिया गया है। टेलीग्राम का लिंक जो है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो मेरे जितने भी भाई बहन हैं सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। आपका दिन बहुत अच्छा हो और अपने साथ साथ अपने मम्मी और पापा का भी ख्याल रखना, ठीक है ना। चलिए।